कई साल से पाकिस्तान में रह रहे Underworld Don dawood ibrahim को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। ऐसी चर्चा है कि गंभीर हालत में दाऊद को कराची के एक अस्पताल में लाया गया, जिसके बाद उसका इलाज किया जा रहा है। दावा किया जा रहा है कि दाऊद को उसके घर पर ही जहर दे दिया गया है, जिससे उसकी हालत बिगड़ी है। हालांकि इन रिपोर्ट की पुष्टि नहीं हो सकी है। सत्तावन साल के दाऊद पर भारत में कई केस हैं, जिनसे बचते हुए वो कई सालों से कराची में रह रहा है। आज इस वीडियो में हम आपको दाऊद की पूरी कहानी बताने जा रहे हैं, हर एक वो कांड जिसको दाऊद ने अंजाम दिया है। डोंगरे इलाके में रहने वाला एक सात साल का लड़का जो मोहल्ले में अपने हम उम्र बच्चों के साथ खेलता है, पास ही के एक चाचा की दुकान से मीठी गोलियां खरीदता है। पिता मुंबई पुलिस में ईमानदार सिपाही हैं। वक्त बीतता है, अब उसकी उम्र सत्तावन साल हो चुकी है। अचानक से खबर आती है कि उसे पाकिस्तान में जहर दे दिया गया है। पूरा देश ठप पड़ जाता है, ट्विटर और गूगल डाउन पड़ जाता है। इधर भारत में भी हलचल बढ़ जाती है। मुंबई पुलिस ये जानने में जुट जाती है कि भारत के मोस्ट वांटेड Underworld Don को सच में जहर दिया गया है या महज एक अफवाह है। डोंगरी के इलाके में रहने वाले और पाकिस्तान में कथित तौर पर जहर का शिकार होने वाले इस शख्स का नाम dawood ibrahim है। एक समय ऐसा भी था जब बंबई की सड़कों पर दाऊद का नाम पुकारने की हिम्मत भी कोई नहीं करता था। साल उन्नीस सौ पचपन में महाराष्ट्र के रत्नागिरी में dawood ibrahim पैदा हुआ। दाऊद के माता-पिता ने उसका नाम शेख dawood ibrahim कास्कर रखा। पिता शेख इब्राहिम अली कास्कर मुंबई पुलिस में हवालदार हुआ करते थे। परिवार आम जिंदगी चाहता था, लेकिन जैसे जैसे दाऊद बड़ा होता गया उसमें लग्जरी लाइफ जीने की चाहत बढ़ गई। मोहल्ले के आवारा लड़कों के साथ घूमने लगा। पिता ने बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन नहीं माना। धीरे-धीरे डकैती और तस्करी करने लगा। जब पिता तक ये बात पहुंची तो उन्होंने दाऊद को घर से निकाल दिया। फिर दाऊद उस वक्त बंबई के कुख्यात गैंगस्टर करीम लाला के गैंग में शामिल हो गया। यहाँ से वो हाजी मस्तान की गैंग में गया। Underworld Don dawood ibrahim भारत के सबसे वंचित अपराधी है। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम धमाकों के मामले में dawood ibrahim और उनके भाई अनीस इब्राहिम को साजिशकर्ता माना है। फिल्म अभिनेता संजय दत्त को इन धमाकों के दौरान ही अपने पास हथियार रखने के जुर्म में देश की सुप्रीम कोर्ट ने पाँच साल कैद की सजा सुनाई थी। भारत की व्यावसायिक राजधानी कही जाने वाली मुंबई में तकरीबन बीस साल पहले एक के बाद एक हुए बम धमाकों में दो सौ सत्तावन लोगों की मौत हो गई थी और सात सौ से ज्यादा घायल हुए थे। मुकदमे के दौरान सरकार की ओर से रखे गए पक्ष में दलील दी गई थी कि संभवतः इन धमाकों को मुंबई में साल भर पहले हुए दंगे की प्रतिक्रिया के तौर पर अंजाम दिया गया है। साल उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद मुंबई में हुए दंगों में बड़ी संख्या में मुस्लिमों की मौत हुई थी। इन दंगों के सिलसिले में मुंबई और पास के इलाकों को मजबूत दक्षिणपंथी राजनीतिक संगठन शिवसेना का नाम लिया जाता रहा है। dawood ibrahim धमाकों से पहले ही भारत छोड़ चुके थे। भारत सरकार बार बार आरोप लगाती रही है कि उन्होंने पाकिस्तान में शरण ले रखी है, लेकिन पाकिस्तान इससे इनकार करता रहा है। अमेरिका की सरकार ने dawood ibrahim को विश्व स्तरीय आतंकवादियों के समर्थकों की सूची में डाल रखा है। साल 2003 में तैयार लिस्ट के मुताबिक एक पुलिस कांस्टेबल के बेटे dawood ibrahim पिछले दो दशकों में भारतीय अंडरवर्ल्ड के सबसे बड़े अपराधियों में से एक है। इस सूचना में कहा गया है कि वो नशीली दवाओं की तस्करी में शामिल रहे हैं और उन्होंने भारत विरोधी इस्लामी चरमपंथी समूह लश्कर तैयबा को आर्थिक सहायता पहुंचाई है। अमेरिकी वित्त मंत्रालय के मुताबिक dawood ibrahim और पूर्व अलकायदा प्रमुख ओसामा बिन लादेन के बीच लेन देन भी हुआ था और मुंबई अपराध सरगना में 1990 के दशक में तालिबान की देखरेख और अफगानिस्तान की यात्रा भी की थी। भारतीय जांच अधिकारियों के मुताबिक dawood ibrahim का जन्म महाराष्ट्र के रत्नागिरी शहर में हुआ था। भारतीय जांच एजेंसी सीबीआई का कहना है कि पाँच फुट चार इंच के अपराध सरगना के भाई भौ पर तिल है और वो फिरौती, जालसाजी और धोखाधड़ी के अपराधों में भी शामिल रहे हैं। हालांकि उनके शुरुआती जीवन के बारे में बहुत कुछ मालूम नहीं है, लेकिन पुलिस के मुताबिक dawood ibrahim ने स्कूल स्तर पर ही पढ़ाई छोड़ दी थी। अपराध के जीवन के प्रारंभिक दिनों में वो मुंबई के Underworld Don करीम लाला के गैंग के लिए काम करते थे, लेकिन 1990 के दशक में उनका नाम मुंबई अपराध जगत में बहुत तेजी से उभरा और कहा जाता था कि उनकी पहुंच फिल्म जगत से लेकर सट्टे और शेयर बाजार तक पहुंच गई है। हालांकि बाद में वो भारत छोड़कर भाग गए, लेकिन पुलिस के मुताबिक dawood ibrahim विदेश में बैठे हुए हैं। भारत में कई वारदातों को अंजाम देने का हुक्म देते हैं। उनका नाम किसी न किसी शक्ल में कुछ समय बाद सामने आता ही रहा है।